बच्चों की प्रतिभाओं को निखारने के उदेश्य से विभिन कारेक्रम आजित किये जाते हैं इसी के चलते शनीवार को स्वरस्वती पैराडाइज इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल संजॉली द्वारा नरसरी से 4th class तक के बच्चों के लिए बच्चों के लिए बुनेजा कारेक्रम का आजिन किया गया जिसमें बच्चों ने बढ़ चर कर भाग लिया शिमला के सुरस्वती पैराडाइज इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल संजॉली में नर्सरी क्लास से लेकर फोर्थ क्लास तक के बच्चों के लिए डांस बोनेंजा कारेकरम का आज़न किया गया इस मौके पर सभी बच्चों के अभी बावक मौझूद रहे कारेकरम में बच्चों ने विभिन विश्यों पर आधारीत प्रस्तूतियां दी कारेकर प्रस्तूतिंग रहे कारेकर फोर्थ के लिए इस लास सुंगreno कारेकर प्रस्तूतिंग प्रस्तूतिंग इस कारेक्रम में शिमला पुलिस अधिक्षक सौमया सांभ शिवम ने बता और मुख्यती थी शिर्कत की शिमला ने अपने संभोधन में कहा कि सभी को बच्चों से कुछ सीखना चाहिए साथ ही उन्होंने कहा कि इन बच्चों को देखकर उन्हें अपने बच्च्पन की याद आ गई इस समय बच्च्च्पन को पढ़ने के इन बच्च्च्पन नहीं है इस सौंब बाबा बेक्षिप्पन है अभूट में बूखन? इस से अधे टिये सौर थी बच्च्पन को देखकर उन्हें है चुटर जशीम पर एंदेश कि I have everything with you. This is the feeling of fullness अतने अंदर पूर्मता कर्भाव. सिरफ बाबा ब्लाक शीप से सिखा रहा है आपको. आपको हमेशन लगता है कि आप में कुछ कमी है. इसी कमी को पूरा करने के लिए लूग नशे की तरफ भागते हैं. और कुछ चीज़ों को करने का प्रयाद करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें के अंदर कुछ करने हैं. जब इस इस चोटी सी क्लास में आप सभी टेरिम्स को जो खड़े होगों के फोटो ले रहे थे हैं, यहां से बहुत बार इको डाट भी पढ़ रही थे. कि प्लीज टेकरों मेंटेंग कीज़ें, नीचे बैठें, वो बचारे अपने बचों की फोटोग्राफ रहने के लिए इसनों उतावले हो रहे थे कि डिसिप्रिन की बात तो उनके दिमाग से नेकल गई. सरस्वती पेराडाइज इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल के प्रधानाचारे मंदी प्राणा ने बताया कि नरस्रीक रास से लेकर फोर्ट क्लास के बच्चों के लिए डांस बोनेंजा कारेकरम का आजन किया गया, जिसमें सभी बच्चों ने बहतरीन प्रदर्शन किया है. हमारे स्कूल में एक इवेंट था, डांस बनाइंजा, जो की किंडर गार्टन से लेकर फोर्स इंड के बच्चों के लिए औरगनाईज किया गया. इसमें जो चीफ गैस्ट रही हो हमारे स्पी शिमला मैम सौमे थे और सभी पेरेंट्स ने बड़े उत्सा के साथ इसमें प पेरेंट्स सारे स्टाफ को इसके लिए बदाई दी है और मैं भी सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ.